ना थकान की चिंता, ना ठंड का भय। माता वैष्णो देवी पर बदले मौसम के बीच जारी है यात्रा। अब तक नवासी लाख श्रद्धालु ने टेका माथा। माँ वैष्णो देवी की यात्रा जारी है। देश भर से श्रद्धालु माँ के दर्शन के लिए कटरा पहुंच रहे हैं। वर्तमान में बिना किसी परेशानी के माँ वैष्णो देवी की यात्रा लगातार जारी है और श्रद्धालु पूरी श्रद्धा के साथ माँ वैष्णो देवी के चरणों में नतमस्तक हो रहे हैं। हालांकि माँ वैष्णो देवी की यात्रा के दौरान श्रद्धालु को हल्की ठंड का एहसास शुरू हो गया है, लेकिन इसके बावजूद भी उनके अंदर किसी भी तरह की कोई उत्साह की कमी नहीं देखने को मिल रही है। दिन के समय लगातार खिली धूप के बीच श्रद्धालु लगातार माँ वैष्णो देवी की यात्रा कर रहे हैं, पर शाम ढलते ही ठंडी हवाओं के बीच श्रद्धालु को हल्की ठंड का एहसास लगातार हो रहा है। श्रद्धालु अपने परिजनों के साथ पूरे उत्साह के साथ अपनी मां वैष्णो देवी की यात्रा जारी रखे हुए हैं। मां वैष्णो देवी भवन हो या फिर आधार शिविर, कटरा श्रद्धालु की लगातार चहल पहल फिलहाल बनी हुई है। हालांकि जानकारों का मानना है कि आगामी त्योहार सीजन यानी कि दीपावली के साथ अन्य त्योहारों को लेकर मां वैष्णो देवी की यात्रा में एक बार फिर गिरावट आएगी। बता दें कि भाई दूज पर्व के उपरांत एक बार फिर मां वैष्णो देवी की यात्रा में उछाल देखने को मिलेगा। वर्तमान में मां वैष्णो देवी की यात्रा कर रहे श्रद्धालु को सभी तरह की सुविधाएं लगातार प्राप्त हो रही हैं और श्रद्धालु मां वैष्णो देवी के दिव्य दर्शन कर परिवार की सुख शांति की कामना कर रहे हैं। मां के दर्शन के अलावा श्रद्धालु भैरव घाटी पहुंचकर बाबा भैरवनाथ के चरणों में हाजिरी लगा रहे हैं। 15 अक्टूबर यानी कि मंगलवार बाद दोपहर तीन बजे तक सत्रह हजार तीन सौ अपना पंजीकरण करवाकर मां वैष्णो देवी भवन की ओर रवाना हो चुके थे। वहीं जारी अक्टूबर माह में अब तक करीब पाँच दशमलव सात पाँच लाख श्रद्धालु मां वैष्णो देवी के चरणों में हाजिरी लगा चुके हैं। तो वहीं जारी वर्ष में अब तक नवासी लाख से अधिक श्रद्धालु मां वैष्णो देवी के चरणों में नतमस्तक हो चुके हैं और रोजाना हजारों की संख्या में श्रद्धालु मां वैष्णो देवी की यात्रा जारी रखे हुए हैं।